पूर्वे लद्दाक में लाइन ओफ एक्च्वल कंट्रोल पर तनाव के बीद सिक्किम में भारत और चीन की सेना के बीद जड़ा पूई है बताया जा रहा है कि तीन दिन पहले सिक्किम के नाकुला में चीनी सेना ने बॉर्डर किया था इस्तिती को बदलने का प्रयास किया था और उसके कुछ सेनिक भारतिया शेतर में बढ़ने की कोशिश कर रहे थे इस दोरान भारते सेनिकों ने चीनी सेनिकों को रोक लिया तेन दिन पहले नाकुला में भारत और चीन के सेनिक आपस में भिड़ गए सूतरों के हवाले से खबर मिली है कि इस जड़प में चार भारतियों और 20 चीनी जवान खायल हुए है भारते जवानों ने चीनी सेनिकों को खदेर दिया, हलाकि अभी स्थिती तनावपूर है लेकिन इस तिर है भारते सेना के एक बरिस्ट अधिकारी ने कहा कि भारते शेतर के साथ सभी पॉइंट पर मौसम की स्थिती खराब होने के बावजूद कड़ी चौक सी बढ़ती जा रही है भारती शेतर में घुसने की कोशिश कर रहे चीनी सेनिकों के इस कदम से LAC पर हालात तनावपूर है इस तनावप को कम करने के लिए पूर्वी लद्दाक के मोल्डों में भारत और चीन के सेनिय अधिकारों के बीच कल नौवे दौर की बातचीत हुई करीब 15 घंटे तक चले इस बैठक का निशकर्श अभी सामने नहीं आया है लेकिन भारत ने LAC पर तनाव को कम करने की अपील की सिक्किम के नाकूला में गुस्पैट की कोशिश उस वक्त हुई जब खबरे हैं कि चीनी सेना ने पूर्वी लद्दाक से अपने 10,000 जवानों को हटाया है भारत सरकार के सूतरों के मताबिक पूर्वी लद्दाक के अलावा सिक्किम समेथ कई लाकों से चीनी सेना ने अपनी तैनाती को कम किया है लेकिन जवान अभी भी डटे है इस वज़े से भारती सेना ने अपने जवानों की तैनाती बनाई रखी है आपको बता दे कि LSE पर पिछले कई महीनों से तनाफ का माहल है 12 जून को पूरवी लद्दाक के गलवान घाटी में चीनी सेनिक और भारती जवान भिड़ गए थे इस दोरान 20 भारती जवान शहीद हुए थे जबकि चीनी सेना के कई अफसर जवान मारे गए थे लेकिन चीनी सेना आज तक इसके अधिकारिक पूष्टी नहीं की गई है जिस तरह से हमारे जवानों ने फिर से चीन के आकरामे के रादे को विफल किया वो भारती सेना की होसले को दिखाता है दो दिन पहले ही भारते वायू सेना प्रमुक आरकेस भदावरिया ने कहा था कि अगर वे आकरामक हो सकते हैं तो हम भी आकरामक हो जाएंगे किसी भी घटना सेने पटने के लिए हमारे पास पूरी तयारी है बियरो रिपॉर्ट एस्पेन नाइन नीज